पाठ ग्यारह, सोने की खान।
प्रस्तावना, हमें सदैव कर्म करते रहना चाहिए और फल की इच्छा नहीं करनी चाहिए। मन से की गई मेहनत कभी व्यर्थ नहीं जाती, उसका अच्छा परिणाम अवश्य मिलता है।
एक आश्रम का दृश्य, यहाँ एक संत और उसके शिष्य रहते हैं। सभी अपने अपने काम में लगे हैं। तभी भोला नाम का एक व्यक्ति आश्रम में आता है। भोला, महाराज जी, प्रणाम। संत, आओ, कहो घर में कुशल तो है। भोला, क्या बताऊँ महाराज? संत हाँ हाँ बताओ, मैं तुम्हारी सहायता करूँगा। भोला, महाराज, गरीबी मेरा पीछा ही नहीं छोड़ रही है। लगता है मेरा भाग्य खराब चल रहा है। समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करूँ। संत, भोला, इतना परेशान मत हो। दो तीन दिन बाद आना, मैं कोई ना कोई उपाय अवश्य बताऊँगा। भोला, जैसी आपकी आज्ञा, मैं तीन दिन बाद आपकी सेवा में उपस्थित हो जाऊँगा। तीन दिन बाद भोला आश्रम में पुनः आता है। भोला, महाराज जी प्रणाम। संत, आओ भोला, तुम तो वचन के पक्के निकले। भोला, महाराज, अब जल्दी से मुझे गरीबी से पीछा छुड़ाने का उपाय बता दीजिए। संत हाँ हाँ ज़रूर बताएँगे। पहले एक पुण्य का काम कर दो। भोला, भला मैं क्या कर सकता हूँ? संत, देखो, हमारे आश्रम में पानी की बड़ी कमी रहती है। यहाँ साधु महात्मा आते रहते हैं। यहाँ का कुआँ सूख गया है। इसमें थोड़ी खुदाई करनी है, इससे पानी निकल आएगा। भोला, जैसी आपकी आज्ञा, फिर तो मुझे गरीबी से छुटकारा दिलवा देंगे ना? संत, तुम पुण्य का काम करोगे तो भगवान तुम पर प्रसन्न हो जाएँगे और तुम्हें धन दे देंगे। भोला, ठीक है महाराज, लाइए, फावड़ा दे दीजिए। संत, सब प्रबंध है, कुएँ के पास पहुँच जाओ। दो दिन बीत जाते हैं, कुआँ काफ़ी गहरा हो जाता है। अचानक भोला को एक घड़ा दिखाई देता है, वह उसे उठाकर संत के पास ले आता है। भोला, घड़ा रखते हुए, महाराज जी, कुएँ से यह निकला है। संत, भोला, इस घड़े का मुँह तो खोलो। भोला घड़े का मुँह खोलता है, उसमें सोने के भरे सिक्कों को देख वह दंग रह जाता है। भोला, महाराज जी, इसमें तो सोने के सिक्के भरे हुए हैं, लीजिए संभालिए। संत, नहीं भोला, यह तुम्हारे परिश्रम का फल है और इस पर तुम्हारा ही अधिकार है। भोला, यह तो आपकी कृपा का फल है। संत, नहीं, भाग्य बनाने के लिए कर्म भी करना पड़ता है। कर्म करने पर ही फल प्राप्त होता है। इन सिक्कों से कोई काम धंधा शुरू करो, तुम्हारी गरीबी सदा के लिए मिट जाएगी। याद रखो, परिश्रम ही सोने की खान है। भोला संत के चरणों को पकड़ लेता है। भोला, महाराज, आपने मुझे सच्ची राह दिखा दी है। अब तक मैं आलसी था, अब मैं परिश्रम करने में कोई कसर नहीं छोड़ूँगा।
संत, बहुत अच्छा, तुम्हारा कल्याण हो। भोला सिक्कों से भरा घड़ा लेकर जाता है।
हमने क्या सीखा? बड़ों का आदर, परिश्रम का महत्व, सेवा करना, आलस्य से दूर रहना, शब्दार्थ, आश्रम, संत महात्माओं के रहने का स्थान, अडोब ऑफ़ सेंट्स, दृश्य, नज़ारा, व्यू, कुशल, ठीक, वेल, भाग्य, किस्मत, डेस्टिनी, उपाय, तरकीब, ट्रिक, पुण्य, भलाई का काम, गुड वर्क, पावड़ा, खोदने का औज़ार, डिगिंग टूल।